हेलो एवरिवन स्वागत है आपका मेरी यूटीब चैनल पर तो आज हम लेका है रक्षबंदन इस पेशल इंडियन स्वीट का लाकन जो आप बहुती कम बजट में और कम समय में आप अपने भायों के लिए अच्छे से मिठाई बना सकते हैं और उनको इस रक्षबंदन अप कि वह अच्छे से रबड़ी बन जाए हमें उसे मीरे फिलेम पर ही पकाना है तेज गैस पर नहीं करना तो इससे हमारी रबड़ी एकदम बढ़िया बनके तैयार हो जाएगी तो यह हमारा दूद अच्छे से आदा हो चुका है पकते पकते तो आब हम इसमें डाल रहे हैं 6-7 इलाइची इसे अच्छे से कूट के हम दूद मिक्स कर देंगे उससे जो हमारी स्वीर्स है उसमें जो सुगंद आएगी इलाइची के तो बहुत ही अच्छी आएगी तो ऊपर से हमने डाल है शुगर शुगर आप अपने अकोडिंग डाल सकते हैं कि जितना मीठा रख कर लिया है और हमने ले रहे हैं ड्राइफ रूट्स में लेंगे हम पिस्ता और बादाम तो पिस्ते को भी अच्छे अच्छे से चोटा चोटा टुकडों में काट लेंगे और इसी तरह से हम बादाम को भी अच्छे से कट कर लेंगे अगर वीडियो पसंद आए तो हमने ड्राइफ रूट्स कट कर लिये हैं तो अभी हम जो हमारा दूद था वो अच्छे से रब्री बन चुका है तो हमने यहां पर इसमें सभी जो ड्राइफ रूट्स थे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया और जो गोले का भरूदा था वो भी हमने मिक्स कर दिया और उसको ठंडा होने देंगे तो हमने एक प्लेट इदर ले लिए जिसमें हम देशी घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि जब हम उसको मिठाई को निकालेंगे तो वह बड़ी आसान इसे निकल जाएगी तो अभी हम जो मारा रबडी का पेस्ट है इसको अच्छे से पूरे प्ल ला देंगे ताकि पूरा एकवल एकवल में हो जाए तो इसी तरह से हम पूरी प्लेट में अच्छे से इसको फैला देंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा होने के लिए ऐसी ही छोड़ देंगे तो अब हम उपर से डालेंगे इसमें dry fruits हमने जो बदाम और पिस्ता काटके रखा बाता है अब हम इसको उपर से अच्छे से डाल देंगे अच्छे से ड्राइफूट्स को अच्छे से फैला के इसको हम इतना ढग देंगे ताकि वो अच्छे से दिखाई दे और देखने में भी सुन्दर लगे और टेस्टी लगे खाने में भी कि अच्छे के छब देखे हमारी कल बसल्क है तो तो थोड़ा स 9 कि build। देंग हैं तो थोड़ा सा इसे च्छिह थ्धंडा होने के लिए छोड़ देंगे से इसी तरह से आप भे बना सकते हैं तो इसको थोड़ा सा थंदा होनेसे देंगे और उसके बाद हम उसे जब नॉर्मल ठेंपरेचर प्तुम्द हो जाए तो हमें इसको फ्रीजर में रख देना है तब थ्यूदĩ। ज़िस निकाल के आप अपने शेप है और उस शेप आप इसको कट कर सकते हैं तो हमने देखे कलाकंद बड़े ही आसानी से ही रेसिपी एकदम बनके तयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है तो आप इस तरह से आप बड़ी आसानी से इसको बना सकते हैं तो आप हम इसको अच्छे से शेप में कट कर लेंगे आप अपने अकोडिंग जो आपको शेप पसंद है उस शेप में आप इसे कट कर सकते हैं तो यह देखे हमने अपने कलाकंद को अच्छे से शेप में कट कर लिया है और कितनी परफेक्ट बनके यह तैयार हुई है और यकीन मानिए यह बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है और कम समय में कम बजट में आप बढ़िया मिठाई घर पर ही बना सकते हैं तो इस रक्षबंदन अपने भाईयों के लिए जरूर बनाए और उन्हें अपने आतों से जरूर खिलाए तो आपको कर वीडियो बसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्र